यमन एक ऐसा देश जो दुनिया के सबसे इंपॉर्टेंट जियोपॉलिटिकल लोकेशन पर है, जहां से वो रेड सी के आसपास आने वाले सारे ट्रेड को कंट्रोल कर सकता है, यानी दुनिया के ट्रेड को रोकने की क्षमता रखने वाला एक देश जिसके पास इतनी पकड़ है कि अगर वो मजबूत हो जाए तो बाब अल मंदेब के इस चोक पॉइंट को कंट्रोल करके वो दुनिया के कंपनीज को मजबूर कर सकता है कि वो एक बड़ा रूट ले, और इसीलिए यमन एक बहुत इंपॉर्टेंट कंट्री बन जाती है। लेकिन फिर भी क्यों असल में यमन बिखरा पड़ा है अलग-अलग टुकड़ों में? क्यों सऊदी अरेबिया के साथ उसकी जंग बनी हुई है? क्यों एक ऐसा देश है जिसके ऊपर हाल में भी यूएसए और यूके ने बॉम्बिंग की है? क्यों आखिरकार Houthis का कंट्रोल है कुछ हिस्सों के ऊपर? और क्यों एक ऐसा देश जिसने ऑटोमन्स की ना सुनी, जो ब्रिटेन से भिड़ा, यूएसएसआर से लड़ा, यूएसए से लड़ा, यूके से लड़ा, सऊदी अरब और तमाम सुन्नी कंट्रीज से लड़ा, आखिर आज इस ह्यूमैनिटेरियन डिजास्टर का सामना कर रहा है? जानते हैं इस पूरी कहानी को कि आप ये समझें कि यमन की क्या है कहानी और क्यों दुनिया में अगर एकता ना हो तो कोई भी देश हजारों टुकड़ों में बढ़ सकता है। कैसे अल कायदा से लेके यूएई भी यहाँ पर एक्टिव है और सऊदी अरेबिया के साथ पाकिस्तान भी यहाँ बम गिराता है, लेकिन फिर भी ये देश खत्म नहीं हो रहा। जानते हैं यमन की इस कहानी को और इस वजह को कि क्यों यहाँ पर इतना Conflict है और मिडिल ईस्ट की क्यों बहुत बड़ी कड़ी है यमन। यमन में असल में जो पॉपुलेशन है वो है शिया, और क्योंकि शिया पॉपुलेशन है इसी वजह से सऊदी अरेबिया कंसिस्टेंटली चाहता है कि उसका ये पड़ोसी मुल्क गलती से भी ईरान के कंट्रोल में ना आ जाए, जबकि यमन का एक हिस्सा, खासतौर पे नॉर्दर्न हिस्सा, डायरेक्टली ईरान के सपोर्टेड ग्रुप Houthis के कंट्रोल में है, जहां से Houthis ना सिर्फ इसराइल के ऊपर अटैक करते हैं बल्कि सऊदी अरेबिया से भी एक बड़ी सी जंग लड़ रहे हैं, जबकि सऊदी अरेबिया बैक्ड गवर्नमेंट जो बाकी हिस्सों पर है वो लगातार मुंह की खा रही है। और इसीलिए शिया सुन्नी Conflict यहाँ पर है, लेकिन इससे बड़ा भी Conflict यहाँ एक है जो है यमन के इतिहास का। आज ईरान जो सीधे रूप से Houthis को सपोर्ट करता है यमन में, जहां Houthis ना सिर्फ ईरान को सपोर्ट करते हैं बल्कि इसराइल पर भी हमले करते हैं और रेड सी से आने वाले ट्रेड पर भी अपना कंट्रोल जमाने की कोशिश करते हैं। इसी चक्कर में हर एक देश, चाहे यूएसए हो या यूके हो, चाहे फ्रांस हो, वो सब चाहते हैं कि यहाँ से यमन के ऊपर एक ऐसी गवर्नमेंट आ जाए जो केवल उनकी सुने, क्योंकि जब हाल ही में Conflict हुआ था और यमन में बैठे Houthis ने अटैक करना स्टार्ट किया तो सबको ये रूट छोड़कर यूरोप से एशिया आने के लिए ग्यारह हज़ार नॉटिकल माइल्स का लंबा रूट लेना पड़ता है, जो चीज़ों को महंगा और मुश्किल बना देता है। इसलिए एक इंपॉर्टेंट लोकेशन है इसके पास और हिस्टोरिकली इसे कंट्रोल करने के लिए बड़ी जंग लड़ी गई। इसकी ज्योग्राफी मुश्किल है क्योंकि एक तरफ जहां डेजर्ट है वहीं माउंटेन्स हैं, और ये जो जगह है जिसे कहते हैं बाब अल मंदेब, ये एक छोटा सा इलाका है जिसको आसानी के साथ शिप्स के थ्रू कंट्रोल किया जा सकता है, जो यमन को बहुत इंपॉर्टेंट बनाता है। इसलिए कभी इजिप्ट की भी नज़र थी यमन को कंट्रोल करने के लिए। और यमन इन टुकड़ों में क्यों बटा, इसकी कहानी शुरू होती है आज से सालों पहले, जहां से यमन गिरते गिरते इस लेवल पे आया। असल में जिस यमन को आज आप देख रहे हैं, इस यमन में सुन्नी पॉपुलेशन से ज़्यादा शिया पॉपुलेशन है, और यहाँ पर जैदी कम्युनिटीज़ हमेशा बहुत पावरफुल हुआ करते थे। जैदी असल में एक शिया ग्रुप का नाम है, जो शिया ग्रुप इराक और ईरान के शिया ग्रुप से थोड़ा सा डिफरेंट है। तो जो आप शिया ग्रुप या ईरान में देखते हैं या इराक में देखते हैं, उनके मुकाबले ये शिया ग्रुप्स थोड़े से डिफरेंट होते हैं, लेकिन फिर भी आज इनको ईरान सपोर्ट कर रहा है। और क्योंकि ये शिया ग्रुप्स हैं तो सऊदी अरेबिया हमेशा परेशान रहता है कि कहीं इसका इस्तेमाल करके ईरान के थ्रू अटैक ना हो, और जो होते भी हैं, और इसलिए यहाँ पर Houthis का होना ईरान के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन ऐतिहासिकली इस देश के ऊपर कभी ऑटोमन एम्पायर का कब्जा हुआ करता था, लेकिन ज-, माना जाता है कि जो यमन के लोग हैं इन्हें कंट्रोल करना बहुत मुश्किल है। ये हमेशा ऐसे ट्राइबल ग्रुप्स हैं जो युद्ध करने को तैयार रहते हैं, इसलिए जब ऑटोमन एम्पायर का भी कब्जा इनके ऊपर था तो पूरी तरह से इन्हें कंट्रोल नहीं कर पा रहे थे। यमन की हिस्ट्री का पहला बड़ा चैप्टर स्टार्ट होता है इमाम याह्या के साथ। इमाम याह्या जो 1918 में आज़ादी दिलाते हैं northern Yemen को ऑटोमन के कंट्रोल से, तो 1918 के बाद से ही यमन फ्री होना शुरू होता है। और यहाँ आपको दिख रहा है northern Yemen का वो हिस्सा जो इंडिपेंडेंट 1918 में हो जाता है इमाम याह्या के अंदर। इमाम याह्या का कंट्रोल यहाँ काफ़ी सालों तक रहता है, लगभग 40 साल तक, जब 1948 में इनका असैसिनेशन होता है। उसके बाद से लेकर 1962 तक भी लगातार northern Yemen में कंट्रोल बना रहता है इमाम याह्या का, और एक नई किंगडम सी वहाँ स्टैब्लिश हो जाती है। जबकि याद रखिए यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट एडन का पोर्ट है, जिस पोर्ट के थ्रू यहाँ का ट्रेड कंट्रोल होता है गल्फ ऑफ एडन का, और बाब अल मंदेब जैसी एक संकरी जगह से शिप्स को कंट्रोल करने के लिए ये पोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। और उस वक्त यहाँ पर लगातार ब्रिटेन ने अपना कब्जा जमा के रखा हुआ था, जिसको छोड़ने को तैयार ही नहीं था। और एडन के पोर्ट को असल में इंडिया का पार्ट, ब्रिटिश इंडिया का पार्ट बनाकर वो रूल किया करता था, ताकि इस शिपिंग रूट पे वो अपने आप को कंट्रोल करके रख सके। इतना ही नहीं, सोकोत्रा का आइलैंड जो अभी यमन का ही पार्ट है, इस पर भी उन्हीं का कंट्रोल हुआ करता था। चीज़ें बदली जब एक समय के बाद यहाँ पर इमाम याह्या के अंदर मुतावक्किती किंगडम काफ़ी स्ट्रांग होता चला गया और खुद को वहाँ वो राजशाही की तरह एस्टैब्लिश करने लग गए। लेकिन कॉलोनी ऑफ एडन जो है वो अभी तक पूरी तरह से ब्रिटिशर्स के कंट्रोल नहीं होती थी। लेकिन एक समय आता है जब मोहम्मद अल बद्र, जो आखिरी इमाम होते हैं यमन के, इनको हराया जाता है और उनके खिलाफ एक विद्रोह होता है। और ये विद्रोह सऊदी अरब से नहीं, ये विद्रोह होता है इजिप्ट से। इजिप्ट के अब्दुल नासिर चाहते थे कि एक यूनिफाइड फ्रंट खड़ा हो अरब कंट्रीज का, एक यूनिफाइड इस्लामिक कंट्रीज साथ में खड़ी हो, और वो चाहते थे यहाँ पर एक नया रिपब्लिक बनाना। जो ये इमाम की किंगडम थी इसको हटाकर वहाँ पर एक रिपब्लिक स्टैब्लिश करना चाहते थे, और इसीलिए वो शुरू करते हैं एक जंग कि यहाँ पर बन सके एक यमन अरब रिपब्लिक।
और वो काफ़ी हद तक इसमें सफल भी होते हैं। अल बद्र को हटाकर पहली बार northern Yemen में स्टैब्लिश होती है एक यमन अरब रिपब्लिक। जब हम northern Yemen की बात कर रहे हैं, लेकिन साउथ का क्या हुआ? असल में वर्ल्ड वॉर टू के बाद जब ब्रिटिश यहाँ से निकले तो यहाँ पर एक अटैक होता है और सऊदी अरेबिया लगभग इस पूरे इलाके के ऊपर कब्जा करना शुरू कर देती है और 1967 तक इस हिस्से पर साउथ अरेबिया या सऊदी अरेबिया का एक तरह से कंट्रोल हो जाता है। लेकिन उसके बाद धीरे धीरे ये इलाका पहुँचने लगता है यूएसएसआर के कंट्रोल में, क्योंकि एक मार्क्सिस्ट गवर्नमेंट यहाँ पर विद्रोह करती है और साउथ यमन के ऊपर अपना कब्जा जमा लेती है। northern Yemen में यमन अरब रिपब्लिक में भी विरोध स्टार्ट होते हैं, विद्रोह स्टार्ट होते हैं और इसके बाद चीज़ें टूटकर अलग होती हैं, क्योंकि यूनाइटेड अरब रिपब्लिक की जो सपने इजिप्ट ने देखे थे उसमें यमन, इजिप्ट, सीरिया और इराक भी पार्ट थे। लेकिन वो सपना बहुत जल्द टूटता है जब पहले से सीरिया बाहर निकलता है और साउथ यमन में सीधा सीधा एक कम्युनिस्ट गवर्नमेंट का कंट्रोल आता है, एक मार्क्सिस्ट गवर्नमेंट का कंट्रोल आता है और northern Yemen में एक विद्रोह शुरू होता है। सऊदी अरेबिया सपोर्ट करता है वहाँ के लोगों को कि आप जाइए और अटैक करिए इस इजिप्ट लेड अरब रिपब्लिक के खिलाफ, और साउथ में वहाँ पर एक कम्युनिस्ट गवर्नमेंट आके अपने आप को स्टैब्लिश कर लेती है। दो हिस्सों में बढ़ जाता है, लेकिन कुछ समय बाद ही इजिप्शियन गवर्नमेंट थी वो तो खत्म होती है, लेकिन एक वहाँ की इंडिपेंडेंट अरब गवर्नमेंट वहाँ पर आ जाती है, यानी जिसका नाम होता है यमन अरब रिपब्लिक। यानी यहाँ जो मोनार्की थी इमाम की वो खत्म होती है, यज़दी इमाम की मोनार्की खत्म होती है, एक Yemen Arab Republic northern Yemen में स्टैब्लिश हो जाता है, जबकि साउथ यमन में People's Democratic Republic of Yemen शुरू होता है, जिसको यूएसएसआर का सपोर्ट मिला होता है। अब क्योंकि यहाँ पर एक कम्युनिस्ट गवर्नमेंट वाली सरकार थी, तो जो northern Yemen था इसको कुछ हद तक इनडायरेक्टली सऊदी अरेबिया और यूएसए सपोर्ट करना स्टार्ट करते हैं यहाँ की गवर्नमेंट को, जबकि इधर यूएसएसआर का सपोर्ट होना स्टार्ट होता है। इन दोनों के बीच में जंग भी होती है, लेकिन उतनी दिक्कतों का सामना नहीं किया जाता इन दोनों देशों के बीच में। लेकिन इस बीच में जब ये रिपब्लिक यहाँ पर स्टैब्लिश होता है और सऊदी अरब और यूएसए अपना प्रभाव क्षेत्र यहाँ बढ़ाना स्टार्ट करते हैं, तो यमन में रहने वाली शिया पॉपुलेशन फील करती है कि लगातार उन्हें सुन्नीज के द्वारा और अमेरिकन्स के द्वारा डोमिनेट किया जा रहा है, और वहीं से एक रिवोल्यूशन की सुगबुगाहट शुरू होती है। और ये भी कोशिश शुरू होती है कि किसी तरह नॉर्थ और साउथ यमन को जोड़ के यूनिफाइड यमन खड़ा किया जाए, जिसका विरोध लगातार सऊदी अरेबिया करता है, जो नहीं चाहता कि इनका यूनिफिकेशन हो। नाइनटीन नाइंटीज़ में वो समय आता है जब ये दोनों रिपब्लिक northern Yemen और सदर्न यमन एक साथ आते हैं, और इनके साथ आने की वजह होती है यूएसएसआर का विघटन। नाइनटीन नाइंटीज़ के बाद यूएसएसआर खत्म हो जाता है, और यूएसएसआर के खत्म होने के बाद ही यमन अरब रिपब्लिक और People Democratic Republic of Yemen साथ आते हैं और एक कंबाइंड यमन बनता है, जिसको आज हम देख रहे हैं।
लेकिन जब ये यमन बन के तैयार होता है तभी एक इंपॉर्टेंट शिया ग्रुप अपने आप को स्ट्रांगली यहाँ पर पुश करना शुरू करता है, जिसको आज हम हूती रिपब्लिक के नाम से जानते हैं, हूती मूवमेंट के नाम से जानते हैं, क्योंकि यहाँ पर फिर देखा जाना शुरू होता है कि जो शिया पॉपुलेशन है वो मार्जिनलाइज्ड हो रही है कंसिस्टेंटली। इससे पहले एक और चीज़ घटती है, 1979 में होता है Islamic revolution of Iran. Iran में होने वाले इस्लामिक रेवोल्यूशन के बाद जितनी दुनिया भर की शिया पॉपुलेशन है उन्हें लगता है कि शायद ईरान ही उनकी मदद कर सकता है, और इसके 10 साल के बाद ईरान के सपोर्ट से यमन में भी हिजबुल्लाह जैसा एक ग्रुप खड़ा करने की कोशिश स्टार्ट होती है, और इसलिए 1990s में हाउती मूवमेंट यहाँ पर अपना पैर पसारना शुरू करता है। यमन में एक रिपब्लिक गवर्नमेंट आ जाती है, लेकिन इस रिपब्लिकन गवर्नमेंट से northern Yemen के लोग जो हमेशा से ही आज़ाद रहे हैं उन्हें ऐसा लगता है कि उन पर कंट्रोल करने की कोशिश की जा रही है। यहाँ पर ऑयल का बहुत सारे बेसिन का पता लगता है जो नॉर्थ से दूर साउथ में होते हैं और जिनका कंट्रोल नॉर्दर्न इलाकों के कबीलों के पास बिल्कुल भी नहीं होता, इसलिए Conflict बढ़ता ही चला जाता है और फिर यहाँ पर चल रहे गवर्नमेंट में लगातार विद्रोह की स्थिति स्टार्ट होती है और इसे रन करते हैं अली अब्दुल सलेह। सलेह का कंट्रोल लगातार यमन के ऊपर बढ़ने लगता है, पर यमन में करप्शन भी स्टार्ट हो जाता है। यमन में जब सलेह की गवर्नमेंट होती है तो यमन को सीधा सपोर्ट कौन करता है? सऊदी अरेबिया, क्योंकि वो चाहते हैं कि इन्हीं की कंट्रोल यहाँ पर होता रहे। लेकिन अलग-अलग शिया ग्रुप अपने आप को यहाँ पुश करना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर इतना ज़रा डिवीजन होना स्टार्ट होता है कि अलकायदा जैसे ग्रुप भी यहाँ पर अपना पैर जमाना शुरू करते हैं और Houthi Rebels सीधा विद्रोह करते हैं सालेह की गवर्नमेंट के खिलाफ। सऊदी अरब के सपोर्ट के बावजूद सालेह की गवर्नमेंट गिरती है और वहाँ पर एक नई गवर्नमेंट आती है Arab Spring के बाद। 2011 में हुए Arab Spring में सालेह को वहाँ से निकलना पड़ता है और 2011 की Arab Spring में एक बहुत बड़ी सक्सेस होती है Houthis की। Houthis को सपोर्ट मिलता है ईरान का। यमन में बढ़ रही करप्शन का हवाला देकर वो एक पूरा रेवोल्यूशन करते हैं जिसमें कि वहाँ के रूलर सलेह को निकलना पड़ता है और उनकी जगह सऊदी अरेबिया हादी को स्टैब्लिश करता है। लेकिन हादी के स्टैब्लिश होते ही वहाँ एक और सिविल वॉर स्टार्ट हो जाती है जो शुरू करता है Ansar Allah, यानी वो पार्टी जिसको हम Houthis के नाम से जानते हैं। Houthis अपने आप को Ansar Allah के नाम से भी बुलाते हैं, यानी पार्टी ऑफ द गॉड। और ये Ansar Allah की शुरुआत, हाउती मूवमेंट की शुरुआत होती है बिलीविंग यूथ नाम की एक ऑर्गेनाइजेशन से। 1990s के ही आसपास जो जैदी ग्रुप था, जिन्हें ऐसा लग रहा था कि भाई हमारे ऊपर तो अब जो कभी जैदी मुस्लिम्स का कंट्रोल हुआ करता था वो शिफ्ट हो रहा है और सऊदी अरेबिया और सुन्नी ग्रुप्स यहाँ पर ज़्यादा एक्टिव हो रहे हैं, वो बद्र अल दीन अल हौदी के अंतर्गत एक नया मूवमेंट शुरू करते हैं जिसे हूती मूवमेंट भी कहते हैं, जो कि विद्रोह खड़ा करता है पहले सऊदी अरेबिया के कंट्रोल के खिलाफ और फिर हादी गवर्नमेंट के खिलाफ। और ये पार्टी लगातार मजबूत होती चली जाती है, जो डिमांड करती है डेथ ऑफ इसराइल, डिमांड करती है डेथ ऑफ यूएसए, क्योंकि इनको दिखने लगता है कि लगातार हो रहे चेंजेस में, चाहे वो हादी हों या उससे पहले साले हों, इन सबको डायरेक्टली यूएसए सपोर्ट कर रही है। यूएसए का सपोर्ट, सऊदी अरेबिया का सपोर्ट, और इनको लगता है कि कहीं ना कहीं इन सब के पीछे इसराइल भी है, और इन सब के सपोर्ट से जो सलेह की गवर्नमेंट है और जो हादी की गवर्नमेंट उसके बाद जो रूलर बने सऊदी अरेबिया के, वो कंसिस्टेंटली सऊदी अरेबिया के सपोर्ट से यमन को गिराना चाहते हैं। इसलिए हौती मूवमेंट या फिर Ansar Allah जो ग्रुप है वो इनके खिलाफ लड़ना शुरू करता है और इनको सपोर्ट करना शुरू करती है ईरान की गवर्नमेंट। इस लड़ाई में 2011 के बाद जब सलेह यमन से निकलते हैं, लेकिन कुछ सालों बाद ही सलेह सपोर्ट करना शुरू कर देते हैं Houthis को, और Houthis अपने अटैक्स स्ट्रॉन्ग करते हैं और हादी जो एक गवर्नमेंट रन करते हैं with support of Saudi Arabia, उनके खिलाफ खुलेआम विद्रोह शुरू हो जाता है। एक जंग हो जाती है पूरे के पूरे यमन में, जिसमें यमन कई हिस्सों में बढ़ चुका होता है। तो 1990s में जब यूनिफाई होता है यमन, एक देश बनता है, तभी यहाँ पर Houthis का कंट्रोल बढ़ना स्टार्ट होता है। और 2004 आते आते Houthis बहुत स्ट्रांग पावरफुल फोर्स अपना खड़ा कर लेते हैं और पहले सालेह के खिलाफ विद्रोह की स्थिति और उसके बाद हादी गवर्नमेंट के खिलाफ विद्रोह की स्थिति खड़ी हो जाती है। और नॉर्थ के इस हिस्से में, जहां पहले भी एक इंडिपेंडेंट northern Yemen हुआ करता था, वहां पर Houthis को खुलेआम अलग अलग जो ट्राइबल ग्रुप्स हैं, जो मिलिटेंट ग्रुप्स हैं, वो सपोर्ट करते हैं और Houthis का कंट्रोल इस पूरे नॉर्दर्न इलाके में हो जाता है। जबकि साउथ में भी कंसिस्टेंट विरोध और सिविल वॉर की स्थिति बनी रहती है। इसीलिए 2014 से लेकर आज तक लगातार Conflict होते रहते हैं और इन सब का फ़ायदा उठाकर वहाँ पर अलकायदा भी अलग अलग इलाकों में अपना कंट्रोल बढ़ा लेता है। यूएन अपने लिए एक पीस कीपिंग फोर्स भेजता है, लेकिन वो भी कहीं पर कंट्रोल नहीं कर पाते। तो मंसूर हादी का कंट्रोल इस इलाके में रहता तो ज़रूर है, लेकिन वो बहुत कमज़ोर हो जाते हैं और आखिरकार उनको भी रिज़ाइन करके यहाँ से जाना पड़ता है। और वर्तमान में अगर हम देखें तो यहाँ अलग अलग ग्रुप्स एक्टिव हो चुके हैं। एक तो जो हूती का फोर्सेस है वो नॉर्दर्न इलाके में कब्जा करके बैठा हुआ है, यानी इनकी कैपिटल सना, हौदिया और इस पूरे इलाके के ऊपर, जिनके ऊपर Houthi Rebels का कंट्रोल है। जबकि ये जो कम पॉपुलेटेड इलाका है जिसकी बाउंड्री शेयर होती है सऊदी अरेबिया के आसपास, यहाँ पर उनकी गवर्नमेंट का कंट्रोल है जिसको सऊदी अरेबिया सपोर्ट करता है। जबकि दूसरी तरफ बीच के इलाकों में यहाँ पर कंट्रोल है सऊदी लेड कोalition का भी, और एक जगह जहाँ एडन का पोर्ट है, यहाँ पर एक नई मिलिटेंट ग्रुप स्ट्रांगली अपने आप को पुश करना स्टार्ट करती है, उसका नाम है सदर्न ट्रांजिशनल काउंसिल, जिसको सपोर्ट मिला हुआ है यूएई का। तो आज पूरे यमन में Houthis ने नॉर्थ में, यूएई के एसटीसी ने साउथ में और ईस्ट में सऊदी अरब के सपोर्ट वाली गवर्नमेंट का कंट्रोल यमन में है, जो इसको कई टुकड़ों में बांट के रखता है। और इसी चक्कर में यहाँ पर लगातार Conflict होते रहते हैं और हमेशा एक सिविल वॉर की स्थिति है। तो यूएई के फोर्सेस ने यहाँ कब्जा कर रखा है। इधर सऊदी अरेबिया और गवर्नमेंट जो वहाँ है, जिनको सऊदी अरेबिया, यूएसए और यूएई का सपोर्ट है, वो गवर्नमेंट यहाँ पर है, जबकि यूएई लेड जो मिलिटेंट फोर्सेस है एसटीसी, उसने यहाँ कब्जा कर रखा है और इस पूरे नॉर्दर्न इलाके ऊपर कब्जा है किसका, तो Houthis का। और जबकि ये हिस्सा जहाँ अभी लगातार Conflict चल रहा है सऊदी अरेबिया और यमन के बॉर्डर पे, वहाँ चीज़ें अभी भी Conflict वाले इलाके में ही पड़ी हुई हैं। इन सभी Conflict से हमें पता लगता है कि एक देश किस तरह टूट सकता है अगर उसको कंट्रोल करने की कोशिश की जाए बाहरी ताकतों के द्वारा। जहां एक तरफ ईरान भी इसमें इन्वॉल्व है, वहीं सऊदी अरेबिया, यूएई भी इसमें इन्वॉल्व हैं। यूएसए और यूके अपने ट्रेड जोन को सेव करने के लिए यहाँ अलग-अलग जंग लड़ते रहते हैं और इसीलिए यूएई और इसीलिए यमन की स्थिति आज हमें देख रहे हैं, जो एक ऐसा देश जो इतने स्ट्रांगली सभी देशों से लड़ा, वो आज सिविल वॉर के चक्कर में फंसा हुआ है, जहां आज पानी नहीं है। आज तक की सबसे बड़ी humanitarian crisis कहीं देखी जा रही है तो वो यमन में ही देखी जा रही है। और क्योंकि यहाँ पर शिया सुन्नी Conflict भी है तो कोई इस्लामिक कंट्री या उम्मा भी यहाँ पर कोई हस्तक्षेप नहीं करता। यही दुर्भाग्य है इस पूरे रीजन का, जहाँ पर यमन पूरी तरह से टुकड़ों में बढ़ चुका है। ये था आज का वीडियो, देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Keep on watching PW OnlyIAS.